Hello, good morning सभी दोस्तों का Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक नई नर्सिंग भर्ती को लेकर आए हैं और ये जो vacancy है दोस्तों, इस vacancy के बारे में हम डिटेल से आपको बताएंगे कि कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या लास्ट डेट है, किस मोड के द्वारा अप्लाई करना है। जो भी vacancy के रिगार्डिंग सारे पॉइंट है वो वन टू वन हम यहाँ पर इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। अगर इस चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इंडिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है एक आपको अपडेट देने वाला, तो इसको सब्सक्राइब करके रखिए, आप कोई भी vacancy मिस नहीं कर पाओगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को Like करें जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आपके हर एक लिए, आपके लिए हर एक वीडियो हम लाते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की जो vacancy है वो कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला रायपुर छत्तीसगढ़ से रहने वाली है। इसका notification की डेट हम देख सकते हैं दोस्तों 25/11/2021 को जारी हुआ है। क्रमांक भी देख सकते हैं। संविदा भर्ती हेतु संशोधित विज्ञापन राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन अंतर्गत वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस, बीस इक्कीस एवं इक्कीस बाईस हेतु जिले की स्वीकृत कार्य योजना के अनुसार तथा मानव संसाधन नीति 2018 में दिए गए निर्देशानुसार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन जिला स्वास्थ्य समिति जिला रायपुर के अंतर्गत निम्न संविदा पदों में भर्ती हेतु विज्ञापन प्रकाशित किया गया है, जिसमें आंशिक संशोधन करते हुए पुनः संशोधित विज्ञापन प्रकाशित किया जा रहा है। इच्छुक एवं पात्र उम्मीदवार निर्धारित प्रपत्र में आवेदन पत्र कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला रायपुर छत्तीसगढ़ में रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड डाक स्पीड पोस्ट एवं रजिस्टर्ड में दिनांक 14/12/2021 तक कार्यकालीन समय में शाम को 5:30 तक आप स्वीकार किया जाएगा। मतलब 14 तारीख लास्ट डेट है। 14/12/2021 तक शाम को 5:30 तक आप अपना आवेदन कर सकते हैं। आवेदन किस तरीके से करना है, रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट के थ्रू कर सकते हैं। अन्य किसी माध्यम से या सीधे आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। रिक्त पदों का विवरण इस प्रकार है, आप देख सकते हैं। एएनएम की भी भर्ती है, इसमें इंक्लूड की गई है। एएनएम में 7 पोस्ट है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद nursing officer की बात करें तो vacancy है वो प्रोग्राम के अंतर्गत है। उस प्रोग्राम का नाम है एनएचएम, नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत 33 पोस्ट है दोस्तों टोटल, और उसमें भी 18 अलग-अलग है, 7 अलग है, 2 अलग है, 6 अलग है। इस प्रकार से इनमें, अम, एक्स सर्विसमैन, फीमेल वगैरह इनकी जो है डिवाइडेशन कर रखा है। जिन्होंने बीएससी नर्सिंग और जीएनएम कोर्स किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के यहाँ पर एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। अब सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल का यदि रजिस्ट्रेशन है तो अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा नहीं अप्लाई कर सकते हैं। 16,500 रुपये पर मंथ आपकी जो सैलरी रहेगी। तो ये थी एक बड़ी अपडेट, और ये PDF अगर आप पाना चाहते हैं तो हमारे telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर डायरेक्ट क्लिक कीजिए टेलीग्राम पर और आपको वहाँ पर हर चीज़ मिल जाएगी। आवेदन है वो आपको इस फॉर्मेट में सेंड करना होगा, ये फॉर्मेट भी टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। I hope सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट वगैरह लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Thank you so much.